नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब? मैं हूं आपका अपना दोस्त अनीस। और देखिए दोस्तों, हमारे एप्पल प्लांट पर एप्पल लगे हुए हैं। और दोस्तों ये इनका एक लास्ट सीज़न है। इस टाइम पर आपको अपने सारे एप्पल तोड़ लेने हैं, क्योंकि दोस्तों जब जो विंटर के फ्लावर्स होते हैं, विंटर की जो फ्रूटिंग होती है, अब वो फ्रूटिंग स्टार्ट होगी इसकी। उसके लिए उसके लिए आपको सबसे पहले इसके सारे के सारे जितने भी इसके फ्रूट्स होंगे वो सारे फ्रूट्स इसके निकाल लेने हैं। तो यहाँ पर मैं देखिए एक पॉलीथीन लेकर के आया हूँ और ये देखिए इस पॉलीथीन पर मैं सारे के सारे निकाल रहा हूँ और आपको दिखाता भी हूँ, क्योंकि आ, मेरे चित्रकूट के ही एक दोस्त कल मिले थे, उन्होंने बोला कि भैया आप हमें दिखाइएगा हार्वेस्टिंग। तो ये देखिए ये साइज़ है और बहुत ज़्यादा बंचेज में बंचेज में फलता है, बंचेज में बहुत ज़्यादा। तो इस बार दोस्तों मैं सोच रहा हूँ कि इसमें मैं कुछ एयर लेयरिंग वगैरह भी ट्राई करूँगा और देखूँगा कि कितने प्लांट्स हम तैयार कर सकते हैं। तो जो दोस्तों साइड साइड पर बहुत ज़्यादा ब्रांचेज हो गई हैं उन पर के हम फ्रूट जो है एयर लेयरिंग इस बार ट्राई करेंगे और सोचेंगे कि कुछ इसको हम मल्टीप्लाई भी करें। तो ये देखिए समटाइम्स आपके फ्रूट कुछ ऐसे भी हो जाते हैं। तो ये दोस्तों इधर साइड से बहुत ज़्यादा इस पर धूप लग गई, तो बहुत ज़्यादा धूप लगने की वजह से ऐसा होता है, तो ये सारे के सारे फेंक देते हैं। तो चलिए मैं इसके फ्रूट्स निकालता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों हमने अपने सारे के सारे एप्पल तोड़ लिए हैं और अभी भी हमें एक एप्पल दिख रहा है टॉप मोस्ट पे, वो देखिए ऊपर, तो शायद हमें नहीं मिलेगा। ये इस डाल पर है। ये देखिए दोस्तों, ये देखिए, और इसमें देखिए रेड कलर भी आने लगा है। मेरे बहुत से दोस्तों ने कहा आपके एप्पल पर रेड कलर नहीं आया, तो ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, आपको इसमें नहीं समझ में आ रहा होगा, बाकी वैसे देखने पर रेड कलर समझ में आ रहा है। ये देखिए, और रसीले इतने ज़्यादा हैं कि इस पर चींटियाँ काफ़ी हैं। तो ये देखिए दोस्तों, ये हमारी लास्ट हार्वेस्टिंग है। ये देखिए इतने, और इनका वेट दोस्तों मैं कहूँ तो लगभग आधा किलो से थोड़ा ज़्यादा है। तो एप्पल की दोस्तों ये मेरी दो वैरायटी हैं, एक है अन्ना, एक है डोरसेट गोल्डन। एक दोस्तों आती है हरमन 99 जो कि ग्रीन कलर में होती है, आप उसको भी लगा सकते हो, लेकिन उसके साथ में आपको एक डोरसेट गोल्डन लगाना आपको कंपलसरी रहेगा, क्योंकि डोरसेट गोल्डन बहुत अच्छा पॉलिनेटर का काम करता है। बहुत से लोग क्या करते हैं कि अपने यहाँ पर एप्पल लगाते हैं, एक पौधा लगा लिए और फिर बोलते हैं कि हमारे एप्पल पर फ्रूटिंग नहीं हो रही है। तो फ्रूटिंग के लिए आपको एक डोरसेट गोल्डन चाहिए ही चाहिए होगा। देखिए कश्मीरी सेब होता है जो वो रेड कलर वाला, तो उसमें दोस्तों पॉलिनेशन आसानी से हो जाता है, लेकिन उसमें भी आपको जो है एक जो है मेल की आवश्यकता होती है। लेकिन जो डोरसेट गोल्डन ये वाली जो दोस्तों वैरायटी है, इसके लिए आपको पॉलिनेटर की आवश्यकता नहीं पड़ती है। ये सेल्फ पॉलिनेटर भी होता है और पॉलन डोनर भी होता है। तो इस वजह से दोस्तों एक मैंने अन्ना वैरायटी ली है। अन्ना वैरायटी लॉन्ग होती है, इसका कलर अच्छा आता है, इसका शेप भी अच्छा आता है और जो इसकी कनोपी बनती है, कनोपी काफ़ी अच्छी चौड़ी बनती है। थोड़ी ऊंची भी आप चाहें चाहें तो ऊंची भी ले सकते हैं, चौड़ी चाहें तो चौड़ी भी ले सकते हैं। आप देख सकते हैं दोस्तों कि यहाँ से आप इसकी हाइट दे सकते हैं। ये तकरीबन दोस्तों दस फीट हाइट का टोटल हो चुका है और काफ़ी अच्छी दोस्तों इसमें कनोपी भी बन रही है। एक काम करिएगा कि इससे नीचे जितने भी हैं आप इसको पूरा बिल्कुल क्लीन कर दीजिए तो अच्छी कनोपी बन जाएगी। मैं, मुझे भी दोस्तों इसमें इसकी भी और इसकी दोनों की जो है कनोपी बनानी है, नीचे नीचे पूरा साफ़ करना है। तो आप अभी दोस्तों बारिश हो रही है तो बारिश में मैं नहीं करूँगा, बारिश के बाद दोस्तों मैं इसको कट करूँगा। बारिश में कट करूँगा तो मेरा फर्स्ट टाइम है, मैं भी दोस्तों ख़राब भी हो सकता है पौधा, तो इस वजह से। और इसकी भी आप कनोपी देख सकते हैं दोस्तों, तो इसकी कनोपी थोड़ा सा देखिए आपको दिख रहा होगा कि थोड़ा सा नीचे साइड जा रही है, ठीक है ना, आ, नीचे साइड ही फैल रहा है। तो ये दोस्तों अलग अलग वैरायटी होती है, अलग अलग वैरायटी से अलग अलग इनका पौधा होता है। तो इसकी भी दोस्तों ग्रोथ होती है, ये भी आराम से दोस्तों पंद्रह बीस फीट हाइट में जाता है, ये भी दोस्तों बीस बाईस फुट हाइट में जाता है। और आप वाइडर करना चाहें तो वाइडर भी कर सकते हैं, सभी ब्रांचेज छोड़ दीजिए वाइड भी हो जाएगा, क्योंकि ये सारी ब्रांचेज जब वे, वेट लदेगा तो ये नीचे भी आ जाएंगी। तो ऐसे ही दोस्तों मैंने कुछ किया है अपने प्लांट्स पर, तो आप भी अपने प्लांट पर ये सब काम कर सकते हो। तो इस टाइम पर दोस्तों एक काम और करिएगा कि जैसे ये साइड साइड पर देखिए ये ऐसे कुछ, ये देखिए नए शूट्स जो निकल रहे हैं ना, इन नए शूट्स को आप तोड़ देंगे ना तो आपका प्लांट का हेल्थ अच्छी हो जाएगी। बहुत ज़्यादा ब्रांचेज साइड ब्रांचेज रहती है ना तो आपके प्लांट की ओवरऑल जो ग्रोथ होती है वो भी अच्छी नहीं होती है। तो ये इस बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा। और इस टाइम पर अपने प्लांट पर दोस्तों दो दो तसला जो है वर्मी कंपोस्ट या फिर गोबर गोबर कंपोस्ट जो भी हो, तो दो दो तसला आप इनमें डाल दीजिए और तकरीबन सौ सौ ग्राम इन पे डीएपी भी डाल दीजिए, तो इनकी जो ग्रोथ होगी अच्छी होगी और इन पे फ्लावरिंग भी नेक्स्ट सीजन के लिए आपकी स्टार्ट हो जाएगी। तो ये काम आप अपने एप्पल प्लांट पर ज़रूर करिए। तो फिर मिलेंगे आपके साथ एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, टाटा, बाय बाय।